नमस्कार दोस्तों, मार्केट एनालिसिस के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज फर्स्ट सितंबर था, आज से हमारा हंड्रेड परसेंट मार्जिन जो पीक मार्जिन रहता है वो आज से इम्प्लीमेंट हुआ था। पर अगर आपने देखा होगा मार्केट में, तो मार्केट में मुझे ऐसा कुछ डिफरेंस देखने को नहीं मिला। अगर आप वॉल्यूम भी देखते हो आज यहाँ पे, तो पीसीआर वॉल्यूम भी यहाँ पे इंक्रीज़ हुआ है। और कहीं पे भी जो वॉल्यूम का आप देखते थे कि जो डेप्थ में बाइंग और सेलिंग का जो डिफरेंस वो भी मेंटेन ही था। और अगर आप डेली चार्ट देखते हो तो उसमें भी आपको पता चलेगा कि volume same as like yesterday था। तो शायद लोगों को इतना फ़र्क नहीं पड़ रहा है मार्जिन इंक्रीज से। और देखते हैं फिर तो हम कल से फिर से बैक टू नॉर्मल। मेरा जो ग्रुप में मैं एनालिसिस करके व्यू शेयर करता था वो भी मैं Telegram में अपडेट कर दूंगा। और हम कल के लिए आज डिस्कस करेंगे जो intraday stock है और आप उसमें ट्रेड भी कर सकते हो। फिर देखते हैं कुछ अगर फ्यूचर में कुछ चेंज आया तो, पर लगता नहीं है अभी कुछ चेंज आने वाला है अनटिल एंड अनलेस कोई बड़ा ब्रोकर वहाँ पे उसकी रेवेन्यू कम हो जाए या ऐसा कुछ हो तो ही आया कुछ बड़ा होगा, नहीं तो यही हमें हंड्रेड परसेंट पे अभी ट्रेड करना है और हमें वो एक्सेप्ट करके ही अभी आगे ही बढ़ना है। आज यहाँ पे फ्यूचर में 17108 पे क्लोज हुआ है एंड स्पॉट में 17076 हुए है। मैंने कल क्वेश्चन पूछा था कि आपने यहाँ पे क्या नोटिस किया, खाली एक एक ही बंदे ने उसमें कमेंट किया है। दोस्तों अगर आपको सही में सीखना है तो आपको आपका टाइम देना होगा, आपको खुद को हार्डवर्क करना होगा, नहीं तो आप लेवल देख के ट्रेड करोगे तो एक्यूरेसी भी आपका उतना नहीं बढ़ेगा जितना जब तक आप समझोगे नहीं कि मार्केट में मूवमेंट कैसे होता है दोस्तों। तो कल प्रीमियम अगर यहाँ पे देखा होगा, यहाँ पे रेट था यानी कि प्रीमियम डिक्रीज़ हुआ था, तो ये लॉन्ग यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग की वजह से मार्केट ऊपर गया था कल। आज यहाँ पे क्या हुआ है कि यहाँ पे प्रीमियम इंक्रीज हो चुका है, पर यहाँ पे देखते हो 0.8% ओ आई बढ़ा है, यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप हुआ है। और जो अगर आपको मेरे मेम्बर अगर आप मेरे Telegram पे एंड मेरे वीडियो आप अगर देखते हो लास्ट वन टू मंथ से, तो मैंने लास्ट टाइम भी एक बात बताया था कि ये जो रहता है 0.08 यानी 14 पॉइंट्स ओनली है। ये 14 पॉइंट्स अगर यहाँ पे एक पॉइंट भी ग्रीन रहता ना तो यहाँ पे आ जाता लॉन्ग बिल्डअप दोस्तों। तो ये हमेशा ध्यान रखना कि अगर यहाँ पे फिफ्टी ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा होता है तो हम समझ सकते हैं, और यहाँ पे ओ आई ज़ीरो पॉइंट एट परसेंट है, बहुत ही कम है। तो यहाँ पे इसके साथ यहाँ पे ये लोग खेल खेलते भी है, तो क्या दिखाना चाहते हैं और क्या करना चाहते हैं वो सब इस पे डिपेंड रहता है। तो हम एक दिन के डेटा पे यहाँ पे ट्रेड नहीं कर सकते। जो अच्छी चीज़ है पी सी आर one point twenty five जो यहाँ पे पीसीआर कम हो गया है जो नॉर्मल है, तो हम उसको लॉन्ग के लिए भी यहाँ पे आगे जा सकते हैं, क्योंकि जो भी प्रॉफिट बुकिंग आया था लॉन्ग वहाँ पे वो यहाँ इसकी वजह से पीसीआर भी कम हो गया था। और हमने आज हाई से काफ़ी अच्छा करेक्शन दिया है, तो और सपोर्ट से ही हमने एक बाउंस भी दिया था और जो क्लोजिंग हुआ है वो एग्जैक्ट सपोर्ट के आसपास हुआ है 17,076 के आसपास। आज का जो एक्टिव कॉल हमें यहाँ पे 17,200 है और एक्टिव पुट 17,000, तो हमारे लिए 17,000 कल के लिए एक सपोर्ट रहेगा, 17,200 एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। nifty बैंक में हमें यहाँ पे अच्छा सा मूव सुबह भी मिल गया था, तो फ्यूचर में 239 यहाँ पे खराब ऑलमोस्ट लाइक 98 पॉइंट्स प्रीमियम बढ़ा हुआ है और यहाँ पे हमने 575 4 के आसपास क्लोज किया है। इसका जो सपोर्ट है उसके नियर ही है 36,520 से 36,550 के आसपास इसका सपोर्ट बनता है। एक्टिव कॉल में देखते हो 38,000 एंड एक्टिव पुट में 35,000, बहुत ही फार रेंज का यहाँ पे एक्टिव बना हुआ है, यानी कि अभी इसके इस लेवल से यहाँ पे जो रेंज बना रहे हैं लोग करीबन 3000 पॉइंट का रेंज बन रहा है, 1500 ऊपर की साइड, 1500 नीचे की साइड। ओपन इंटरेस्ट 5.3% बढ़ा है, यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप हुआ है। इसका पीसीआर 1.10 आया है, कल यहाँ पे 1.25 के आसपास था, तो उसके हिसाब से अभी भी नॉर्मल में है, ऐसा कोई बड़ा शॉर्ट का हमें दिख नहीं रहा है कि इस लेवल से हम शॉर्ट का बड़ा ट्रेड ले सके। अगर हम यहाँ पे जैसे मैंने थंबनेल में बताया था कि बेरिश कैंडल बना है, अगर आप nifty बैंक में देखते हो ये जो कैंडल है वो एक ग्रेवस्टोन दोजी भी बोल सकते हो या शूटिंग स्टार भी आप बोल सकते हो, और वो कब आ, ये जो कैंडल है वो ट्रैपिंग कैंडल भी हो सकता है और ये कैंडल हमें एक बेरिश कैंडल का भी यहाँ पे जो मूव रहता है, यानी कि यहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग या एक थोड़ा सा रिट्रेसमेंट ये भी आ सकता है इसके नीचे। जो मैंने लास्ट टाइम भी आप लोग को बताया था कि ये ट्रैपिंग कैसे होता है दोस्तों, तो ट्रैपिंग के लिए क्या होता है कि आपको देखना है था कि पास्ट में यहाँ पे ऐसा कोई कैंडल बना था उसके बाद में कैसा मूव आया था। तो आपको जैसे अगर ये कैंडल बेरिश कैंडल है, यहाँ पे शॉर्ट बना हुआ है, तो इसके नीचे ट्रेड करता है तब हमें शॉर्ट मिलेगा जो वापस आपको 36,140 के आसपास ले जा सकता है। सिमिलर अगर आपको देखो पास्ट में ऐसा कैंडल यहाँ पे दोजी बना था, फिर कंटिन्यू नीचे आया था। हमें मैं अभी देख रहा हूँ कोई ऐसा कैंडल कि आपको बता सकूँ कि वैसे कैंडल के बाद एक अपमूव भी आया हुआ था। तो हम पिछले चार्ट में जाके देखते हैं कि ऐसा कोई कैंडल यहाँ पे प्रीवियस बना था कि उसके बाद में, हाँ जैसे कि यहाँ पे एक है, ये कैंडल के ऊपर जैसे यहाँ पे ट्रेड करने लगा मार्केट कंटिन्यू ऊपर गया था।
तो ऐसे ट्रैप कैंडल को भी हमें देखना पड़ता है कि उसको कैसे ट्रेड करें। जैसे कि इस जगह पे सिमिलर कैंडल है पर मार्केट ने क्या किया, जैसे ही ये लेवल जो उसका जो ओपनिंग होता है उसके ऊपर ट्रेड करने लगेगा तो एक अच्छा सा यहाँ पे प्रॉफिट मिल सकता है। तो सिमिलर यहाँ पे भी इसका जो आज का यहाँ पे जो ओपन हुआ था thirty six thousand six hundred and four, उससे फिर नीचे जाके हमने आज ये 74 किया है क्लोज। अगर कल मार्केट ओपन होता है thirty six thousand six ten के ऊपर और वहाँ पे फाइव मिनट्स रुक जाता है तो फिर यहाँ पे ये जो शॉर्ट किया है वो ट्रैप हो जाएंगे और यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा और कल हम ग्रीन में क्लोज हो सकते हैं। तो हम पंद्रह मिनट में बाद में चार्ट में देखते हैं कि उसको कैसे ट्रेड करते हैं। और आज का जो डेटा आ गया है उसमें हम देखते हैं कि क्या अपडेट था। एफआईआई ने आज यहाँ पे six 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 point sixty six crore का यहाँ पे बाई किया है और डीआईआई ने यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग किया है twelve eighty six seven point eighty seven के आसपास। अगर कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से देखते हो तो रिटेल ने यहाँ पे पूरा लॉन्ग करके गए और शॉर्ट कवर किया है। डीआईआई ने यहाँ पे फ्रेश शॉर्ट एट थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट किया है, वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे उन्होंने शॉर्ट किया है। एफआईआई ने उनके लॉन्ग अनवाइंड किया था एंड नीचे थ्री थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट का शॉर्ट किया है। प्रो ने दोनों साइड उसका यानी कि लॉन्ग अनवाइंड किया है एंड आ, उसका शॉर्ट भी कवर किया है। ऑप्शन में अगर देखते हो आप तो रिटेल ने यहाँ पे ज़्यादा लॉन्ग किया हुआ है और एफआईआई का यहाँ पे कॉल शॉर्ट है, यानी कि ऊपर से हमें रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। बट कि पुट में उन्होंने यहाँ पे इस जगह पे पुट शॉर्ट भी किया हुआ है, तो हमें नीचे से एक सपोर्ट मिलेगा और ऊपर में हमें एक रेजिस्टेंस मिलेगा पुट के हिसाब से। प्रो ने 98,000 कॉल लॉन्ग किया है एंड शॉर्ट 192 किया है, तो शॉर्ट वहाँ पे भी उनका कॉल ज़्यादा है, तो वहाँ पे प्रो एंड एफआईआई की वजह से हमें रेजिस्टेंस मिलेगा। अब हम देखते हैं पंद्रह मिनट में चार्ट में कि हम कल अगर ऑप्शन हमें ट्रेड करना है तो कैसे ट्रेड करना है और कब करना है। तो पहले हम nifty देख लेते हैं। अगर आपको याद हो तो कल मैंने nifty में बताया था कि जब तक ये 23 पॉइंट्स जो फिबोनाची है उसके नीचे नहीं जाएगा तब तक हम शॉर्ट में नहीं जाएंगे। आज यहाँ पे मार्केट और एक दूसरा लेवल में मैंने बताया था 17,085, तो आपने देखोगे यहाँ पे जिसने ये कैंडल बनाया था उसका लो था 17,075 और उसके बाद में वापस 150 के आसपास गया, फिर रिट्रेस होके क्लोजिंग इस लेवल पे किया जहाँ पे हमारा सपोर्ट था।
कल अगर आपको ट्रेड करना है, अगर मार्केट इसी लेवल के आसपास खुलता है, यानी कि 17,100 एंड नीचे में 17,000 ये 15, इसके बीच में ही कहीं पे खुलता है और जब ये लेवल को ब्रेक करेगा यानी 100 के ऊपर, तब हमें लॉन्ग में रहना है। तो अगर इसके ऊपर गया यानी 105 तो आपको 17,100 का कॉल लेना है। पहला टारगेट आपका रहेगा 17,150 और उसके ऊपर कंटिन्यू किया तो आपका 17,170 एंड then 17,200 के आसपास आपको यहाँ पे ट्रेड मिलेगा। अगर कल हम गैप डाउन ही ओपन हो जाते हैं, गैप डाउन ओपन हो जाते हैं तो 17,000 पे एक सपोर्ट रहेगा। तो यहाँ पे आपको इंतज़ार करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि ऐसा कोई कंसोलिडेशन होने के बाद ऐसे ब्रेकआउट देता है। तो जिस लेवल से ब्रेकआउट देता है उस लेवल को आपको एट द मनी या in the money one strike आपको कॉल बाय करना है। पुट के लिए मैं अभी भी उतना आ, इसमें लाइक व्यू लेके नहीं चल रहा हूँ कि मैं उसको अभी शॉर्ट करूँगा। तो अभी के लिए हम उसको लॉन्ग को ही देखेंगे जब तक हमारे लिए 17,015 यहाँ पे एक सपोर्ट दे रहा है। अगर यहाँ पे गैप गैप डाउन ओपन हो गया 17,000, ऐसा कंसोलिडेशन बना के फिर ये लेवल को जब तोड़ेगा तब हम 16,9 या 16,990 के नीचे शॉर्ट करेंगे फॉर द थर्ड, यहाँ पे 60 पॉइंट के लिए। तो यहाँ पे वापस हम 38 पॉइंट को सपोर्ट लेने आएंगे। तो इस जगह पे आप जब ट्रेड करते हो तो आपका यहाँ पे ट्रेड रहना चाहिए पुट का 17,000 का। तो उस हिसाब से आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। द आइडियल क्या होगा कि हम इसी जगह के आसपास ओपन होते हैं, फिर इसके ये लेवल के ऊपर ट्रेड करते तो यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग आएगा, वापस ये 17,200 के आसपास जाता हमें दिखेगा। और जो ये रैली हुआ था उसका रिट्रेसमेंट आना चाहिए, तो आइडियल रहता है ये लेवल तक, यानी कि थर्टी तक आके फिर यहाँ से एक बाउंस कर लेता है तो एक आइडियल रिट्रेसमेंट माना जाता है। तो कल देखते हैं ये कल आता है या फ्राइडे आता है, पर एक यहाँ से आना चाहिए प्रॉफिट बुकिंग, तो वो क्या होगा, हेल्दी करेक्शन माना जाता है दोस्तों। कल मुझे कोई अच्छा ट्रेड दिख आ, मिला तो मैं Telegram में बता दूंगा, कोई हीरो ज़ीरो कॉल या ऐसा कोई ऑप्शन में जो ट्रेड मिलेगा वो Banknifty में मिलेगा ज़्यादातर, क्योंकि अगर आप banknifty देखते हो तो आज यहाँ पे मैं जैसे मैंने डेली चार्ट में बताया कि वहाँ पे एक दोजी कैंडल बना है, पर अगर कल मार्केट खुलता है इसी लेवल के ऊपर, यानी कि जो मैंने अभी डिस्कस किया, तो 640 के ऊपर जैसे ये सस्टेन करने लगता है आपको लॉन्ग में बैठने का है। 36,500 का कॉल लेके बैठना, आपका टारगेट पहला रहना चाहिए 800, 800 के ऊपर फिर 840 के आसपास यहाँ पे सस्टेन करता है तो हमें फिर से इसको बाय करना है, तो हमें फिर थर्टी सेवन तक, सेवन थाउजेंड तक हम जा सकते हैं। तो आपको एक ऐसा ट्रेंड लाइन भी बना के रख सकते हो कि जब तक ये इसके ऊपर ट्रेड नहीं करता तब तक हम उसको लॉन्ग में नहीं बैठ सकते। और दूसरी चीज़ अगर आप नोटिस करोगे तो ये जो ट्रेंड लाइन यहाँ से बन के आ रहा है करीबन यहाँ पे। तो ये हो सकता है कि यहीं पे हम ओपन होके कंसोलिडेशन करते रहे यहाँ तक, फिर इस जगह पे आ, आने के बाद इधर अपसाइड या तो फिर नीचे की साइड हम ब्रेक को मिल सकता है। तो ये एक आपके आप ड्रॉ कर सकते हो कि इसका लेवल जो यहाँ से ही अगर हमें ट्रेड मिला तो बहुत ही बेहतरीन ट्रेड मिलेगा आपको, जो आपको क्विक मूव यहाँ से पैसा मिल सकता है। तो क्या होता है, यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेशन होना ज़रूरी है सपोर्ट के आसपास। तो अगर यहाँ पे एक डेढ़ बजे तक कंसोलिडेशन होता है, फिर ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट देता है, तो हमें 200 से 250 पॉइंट मिलेगा। तो उस टाइम आपका जो एट द मनी होगा वो कॉल और पुट डबल हो जाएगा। तो लेवल का इंतज़ार करना, शॉर्ट में अभी वेट करना, नीचे यहाँ पे इस लेवल के आसपास उसको सपोर्ट मिलेगा। शॉर्ट के लिए हम फ्राइडे को देखेंगे, कल के लिए हम देखते हैं कि अगर इस लेवल के आसपास एक दो बजे के पास आता है, फिर ब्रेकडाउन देता है, तो हम एक पुट लेंगे, thirty six thousand five hundred का पुट लेंगे और टू ट्वेंटी के आसपास हम एग्जिट कर देंगे, जो भी प्रॉफिट मिलेगा। ऊपर की साइड अगर ये एट फिफ्टी को क्रॉस किया तो शॉर्ट कवरिंग फिर से यहाँ पे आ सकती है थर्टी सेवन थाउजेंड। अगर थर्टी सेवन थाउजेंड को भी ब्रेक किया, जैसे यस्टरडे सेवनटीन थाउजेंड को किया था, वैसा ही यहाँ पे सिनारियो हो सकता है। तो लॉन्ग में बनेगा तो अच्छा पैसा बनेगा, शॉर्ट में हमें थोड़ा पैसा बनेगा। फिर अगर हम stocks लेते हैं तो जो मेरा आज का जो stock है au bank, मैं जो ना मैंने कल भी बताया था कि au bank में हमें एक अच्छा सा ट्रेड मिल सकता है। तो आज सुबह भी वहाँ पे था, पर आज हमने ट्रेड नहीं किया था। तो आप देखोगे ये एक बड़ा सा कैंडल बना था सेल ऑफ, उसके बाद में यहाँ पे एक डोजी सॉरी डोजी कैंडल भी है एंड इनसाइड बार कैंडल भी है। तो कल अगर आपको शॉर्ट करना है तो कैसे कर सकते हो, ये जो लेवल है ना उसके नीचे शॉर्ट करना है, यानी कि ये कैंडल जब बना था तब इसने यहाँ पे जो क्लोज किया था थ्री ज़ीरो था। तो आप यहाँ पे जैसे 56 है, 56 से 30 बहुत दूर है, अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो जैसे ही 1142 के नीचे ये ट्रेड करने लगे आप शॉर्ट करो, 30 के आसपास आपका 50% बुक करना और बाकी का आप ट्रेल करना 1100 के लेवल के लिए। आपके यहाँ पे एक अच्छा सा शॉर्ट मिलेगा। अगर आप यहाँ पे देखते हो तो यहाँ पे एक इजीली आपको आइडिया हो जाएगा कि मार्केट फॉल हुआ, फिर यहाँ पे एक फ्लैग पैटर्न बनाया है। ये फ्लैग पैटर्न अगर ये लेवल को ब्रेक करता है जो मैं अभी बताया 42, ये 42 के नीचे हमें पहले ये आएगा लेवल और उसके बाद में हम नीचे और गिर सकते हैं। तो au bank में आप शॉर्ट में बने रहना, ये मैं इसमें एक अच्छा सा ट्रेड मिल सकता है। दूसरा है century century textile ने एक अच्छा सा यहाँ पे आज मूव दिया था विद द वॉल्यूम यहाँ पे आया है। और अगर आप यहाँ पे थोड़ा लॉन्गर टाइम चार्ट देखोगे तो यहाँ पे एक डब्ल्यू पैटर्न बना है और उसका ब्रेकआउट यहाँ पे दिया है। लास्ट कैंडल दो यहाँ पे जो है इनसाइड बार कैंडल बना है। हमें ट्रेड कब लेना है? जब इस लेवल के ऊपर हम ट्रेड करें, यानी 836 के ऊपर जब हम ट्रेड करेंगे तब हमारा टारगेट रहेगा 836 के ऊपर 842 और 850 के आसपास हम जा सकते हैं। तो सेंचुरी में आपको लॉन्ग में रहना है एट एट थर्टी सिक्स के ऊपर। फिर है jubilant food. Jubilant food एक अच्छा सा यहाँ पे रनअप दिया था जो हमने कल यहाँ पे ड्रॉ किया था। उसके बाद में अभी मैं इस, अगर आप डेली चार्ट में मैं दिखाना चाहता हूँ आपको कि जैसा nifty में बना है ना, वैसा ही वहाँ पे भी एक शूटिंग स्टार कैंडल बना है और डबल टॉप भी बना है। यहाँ पे डबल टॉप है, यहाँ ये वॉल्यूम ना यहाँ पे डाइवर्जन मिल रहा है और यहाँ पे आरएसआई का भी डाइवर्जन है। तो यहाँ पे अगर आप नीचे देखते हो तो ये डाइवर्जन कौन सा होता है कि यहाँ से जब प्राइस ऊपर जा रहा था आपका वॉल्यूम नीचे आ रहा था, आपका आरएसआई भी यहाँ पे नीचे है। तो यहाँ पे एक अच्छा सा हमें एक शॉर्ट ट्रेड मिल सकता है। तो आपको शॉर्ट ट्रेड के लिए क्या करना है, मैं ये पहले डिलीट कर देता हूँ। आपको इसका ये लेवल जो है इसके नीचे हमें शॉर्ट करना है, यानी कि आज का जो लो था ना उसका आ, करीबन सेवन सेवन के आसपास है। तो जैसे ही ये थ्री नाइन सेवन सेवन को ब्रेक करता है हमें शॉर्ट करेंगे तो फिर यहाँ से जब गिरेगा तो हमारा पहला टारगेट आएगा अराउंड फाइव ज़ीरो के आसपास। उसके बाद में नीचे थ्री नाइन टू ज़ीरो तक ये जा सकता है। तो ये ब्रेकडाउन पे आप शॉर्ट कर सकते हो। और हमारा आज का लास्ट stock है M N M. M N M में भी एक अच्छा सा यहाँ पे फॉल आया था और यहाँ पे देख सकते हो विद वॉल्यूम आया हुआ है। अगर आप डेली चार्ट पे देखते हो तो डेली चार्ट में अगर आप देखोगे तो आपको क्या दिखेगा कि यहाँ पे एक एम पैटर्न सा बन रहा है। द इम्पोर्टेंट थिंग्स क्या है कि यहाँ पे जो कंसोलिडेशन हुआ था एक ही कैंडल में इसने सब कवर कर दिया है एंड वॉल्यूम भी हाईएस्ट है। तो उसके हिसाब से हमें यहाँ पे शॉर्ट जाना है। तो अगर आपको शॉर्ट करना है तो ये जो लास्ट यहाँ पे दो लास्ट दो घंटे में यहाँ पे जो कंसोलिडेशन हुआ है उसके नीचे हमें शॉर्ट करना है। तो हमें ये लेवल है जो उसके नीचे, यानी कि जो 769 क्लोज हुआ है तो हम इसका दो पॉइंट नीचे यानी कि 767 के नीचे शॉर्ट कर सकते हैं। आपको one and one and half percent यहाँ पे प्रॉफिट इजीली मिल जाएगा mahindra and mahindra में शॉर्ट करके। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ आपको कुछ लर्निंग में हेल्प कर रहा होगा और आपका जो ट्रेडिंग है उसमें भी आपको थोड़ा इम्प्रूव हो रहा होगा। दोस्तों अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक एंड कमेंट ज़रूर करना। Thank you, bye.